Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे लौकी की लोज, क्योंकि फेस्टिवल आ चुके हैं और फेस्टिवल में मिठाई बनाना तो बनता ही है, जिसे हम घर पर तैयार किए हुए मावे से बनाएँगे और जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं लौकी की लोज। लौकी की लोज बनाने के लिए सबसे पहले हम दो लौकी लेंगे। ये दो किलो लौकी होंगे। तो सबसे पहले हम लौकी को छील लेंगे। तो दोनों लौकी को हमने छील लिया है। अब हम इन्हें पानी से अच्छे से वॉश करेंगे और लौकी को हमने पानी से वॉश कर लिया है। अब हम लौकी में बीच में कट लगाएँगे, जिससे हमें लौकी को कसने में आसानी होगी। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और एक लेंगे ग्रेटर और लौकी को ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए, इसमें तीन साइज़ है, एक मोटा, एक बारीक और एक सबसे छोटा। तो हम बीच वाले से ग्रेट करेंगे। अगर हम मीडियम साइज़ से लौकी को ग्रेट करेंगे तो उसके गलने में कोई भी परेशानी नहीं आएगी। और अगर ज़्यादा मोटा ग्रेट करेंगे तो हमारी लौकी देर से गलेगी और उससे हमारी लौकी में चीड़ भी आ सकता है। लौकी टेस्टी नहीं बनेगी तो इसीलिए हम लौकी को थोड़ा बारीक ही ग्रेट करेंगे। तो ये देखिए, हमने सारी लौकी को कस लिया है। वैसे तो लोज बनाने के लिए हम मुलायम लौकी लेंगे, लेकिन अगर फिर भी उसमें कोई बीज आ जाता है तो ये देखिए, इस तरह से हमें उसे अलग हटा देना है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और लौकी को कढ़ाई में डाल लेंगे। ये देखिए, ये हमारी दो किलो लौकी थी और दो ही किलो हम इसमें चीनी डालेंगे, क्योंकि जितनी लौकी होती है लोज बनाने में उतनी ही चीनी डालते हैं और बस चीनी के मेल्ट होने का वेट करेंगे। और ये देखिए, देखते ही देखते जैसे चीनी गर्म होती जाएगी, ये काफ़ी सारा पानी रिलीज कर देगी। और ये देखिए, चीनी को गैस पे रखे हुए पाँच मिनट के लगभग हो गए हैं और इसने कितना सारा पानी छोड़ दिया है। बस अब हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए इसमें उबाल आने का वेट करेंगे। ये देखिए, इसे रखे हुए गैस पे दस मिनट हो गए हैं और इसमें उबाल आने लगा है। हमने इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया था, फिर भी ये कितना पतला हो गया है। बस इसे हाई फ्लेम पर इसी तरह से चलाते रहेंगे। लौकी में उबाल आने लगा है। अभी हम थोड़ी देर के लिए इसी तरह से इसे उबलने देंगे। इससे क्या होगा, एक तो हमारी चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाती है और लौकी भी अच्छे से गल जाती है। तो बस जब तक हमारी लौकी गलती है तब तक हम मावे को देख लेते हैं। तो एक किलो से थोड़ा ज़्यादा मावा है, जिसे कुछ लोग खोया भी बोलते हैं। हम इसे इस तरह हाथों से अच्छे से मैश करेंगे। मावे को इस तरह से मैश करने से क्या होता है कि जब भी हम इसे चाशनी के अंदर मिक्स करेंगे तो हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ये चाशनी के अंदर फटाफट से मिक्स हो जाता है। और यहाँ पर दो चम्मच मलाई में मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया है।
ये मैंने घर की फ्रेश मलाई ली है। इसका हम क्या करेंगे ये भी मैं आपको बाद में बताऊँगी। तब तक चलते हैं अपनी चाशनी की ओर। ये देखिए, चाशनी पहले से काफ़ी कम हो गई है क्योंकि काफ़ी उबल चुकी है। बस अब हम इसे साइड से इस तरह से हटाते जाएँगे और चलाते जाएँगे और थोड़ी देर के लिए इसे और उबलने देंगे। क्योंकि अगर हमने इसमें इसी स्टेज पर मावे को डाल दिया तो ये बिल्कुल भी नहीं जमेगी, क्योंकि ये अभी पतली है तो इसे थोड़ी सी देर के लिए भी और उबलने देंगे। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे। आप थाली प्लेट कुछ भी ले सकते हो। उसमें डालेंगे टू टीस्पून देसी घी और घी को इसमें अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। ये देखिए घी को हमने इसमें अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। अब इसे भी एक साइड रख देंगे। और ये देखिए चाशनी को उबलते हुए काफ़ी टाइम हो गया है। अब इस पॉइंट पर डाल देंगे हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर को अच्छे से मिक्स करेंगे, इससे इसमें बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और इस पॉइंट पर डाल देंगे इसमें फ़ूड कलर, इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए इसमें कितना अच्छा सा कलर आया है। तो हम कैसे पहचानेंगे कि हमारी लोच जमने के लिए परफेक्ट है? जब भी इसमें इस तरह से साइड में झाग आने लगे, ये देखिए इस तरह से, तो समझ ले कि कंप्लीट होने वाली है। ये देखिए जब भी इस तरह से घुमाए तो ये लेडल के साथ आए। ये देखिए दिख रहा है ना इस तरह से, ये देखिए, तो बस समझ लेना चाहिए कि अभी जमने के लिए परफेक्ट है। ये देखिए आ रही है ना लेडल के साथ। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे मावा, जिसे हमने पहले ही हल्का सा मैश कर लिया था। अब इसे चलाएँगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस तरह का एक लेडल लेंगे और इससे इसे फटाफट से घुमाएँगे और घुमाते हुए अच्छे से मिक्स करना है। एक तरह से इसे घोटने का काम करना है हमें इससे। ये अच्छे से घुट जाए और मिक्स हो जाए। जितना ज़्यादा हम इसे इस तरह से चलाएँगे उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। ये देखिए हमने इसे चलाते हुए काफ़ी देर तक घोट लिया है। अब हम इसे गैस से उतार लेंगे और अपनी थाली में सेट होने के लिए डाल लेंगे। ये देखिए लोच कितनी परफेक्ट बनी है। अब हम इसे सेट होने के लिए आधा घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और इसे अच्छे से सेट होने देंगे। आधा घंटा हो गया है। चलिए तो अब इसे कट करेंगे। आप इसे कोई भी शेप दे सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो। चलिए तो मैं आपको एक पीस निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी टेस्टी बनी है। कोई कह ही नहीं सकता कि ये आपने घर पे बनाई है। ये देखिए कितनी टेस्टी बनी है। चलिए तो अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेते हैं।
तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Secret Recipe Corner को सब्सक्राइब कीजिए। और इसी तरह की आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।